कुवे में गिरा किसान 6 घंटे बाद निकाला जा सका सब। सेक्षन पाइप को ठीक करते समय मिट्टी धसने से हुई थी दुरघटना। नमस्कार मेरा नाम है विजय और आप देख रहे हैं दखवरदार ग्यूज। विदिसा जिले के गंजबासवदा विधानसवा 6 तरत्योंदा तहसिल के खेरावदा गाओं में मंगलवार को सुबह कच्चे कुवां पर काम कर रहे 45 वर्सी किसान राजाराम कुर्मी की कुवां के मिट्टी धसने से मौत हो गई। रिस्क्यू टीम ने 6 घंटों की कड़ी मसक्कत के बाद राजाराम कुर्मी के मिट्ट सरीर को बाहर निकाला। SDM रोसन राय, SDOP भारत भूसर सर्मा तहसिलदार दिलीव जारिया मौके पर पहुँच कर वहां भरे हुए पानी को खाली कराने का काम सुरू कराया। इस बीच कुएं की मिट्टी लगातार धंस रही थी, जिसके बाद JCB की मदद से कुएं की चोड़ाई बढ़ाई गई। विदिशा से होंग का डिस्ट्रिक्ट कमांडर एंके हनोतिया और कमपनी कमांडर ससिधर पिल्लाई 10 जवानों के साथ मौके पर पहुचे। आपको बता दें कि किसाम राजा रामकुर्मी तीन बच्चों के पिता थे। इससे ज़्यादा जानकारी के लिए ये देखते हैं विदिशा त्योदा से आसी सहेले की यह रिपोर्ट बने रही है दखवरदार न्यूज के साथ नमस्कार टाली के खिए शलेट के साथारी साथादा। आ चला लुच। आपको अ कर बाया बाया मैं यूंटी